जारखन में डगमगा रही है हेमंद सोरेन की कुरसी मुख्य मंत्री पर लगे संगीन आरोप पर राजेपाल का एक्शन जारखन में तुफान से पहले चाई है खामोशी खनन पट्टा लेने के आरोप में फसे हेमंद सोरेन और उनके भाई विधायक बसंत सोरेन प्रधान मंत्री और ग्री मंत्री से मिले राजेपाल रमेश बैस राजेपाल ने कहा हेमंद सोरेन पर कारवाई के लिए पर्याप्त है दस्तावेज राजबोवन के सूत्रों से मिली जानकारी के मुताविक मुख्य मंत्री हेमंद सोरेन द्वारा अवेत तरीके से खनन पट्टा लेने के मामले में उन पर कारवाई का पर्याप्त आधार है लेकिन इस मामले में भारत मिर्वाचन आयोग से परामर्श ली जा रही है आयोग का मंतव्य मिलने के बाद ही आगे की कारवाई होगी इधर सत्ता रूड दल ने सीम हेमन सोरिन पर संभावित कारवाई को देखते हुए मोर्चा खोल रखा है जामुमों ने साफ कहा है कि बिना हेमन सोरिन का पक्ष्चुने एक तरफा कारवाई नहीं की जा सकती वे इस मामले में नयाई के लिए समक्ष अदालक में जाएंगे अपने राजिस जुड़ी हर ताजा खबरों के लिए आप हमें सब्सक्राइब करें साथी वेल आइकन बटन दबाना ना भूले